अगर आपके बाग में आम की उपज हर साल नहीं आती है या अगर आपके बाग में आम की एक समान उपज नहीं आती तो कल्टार के प्रयोग से आपके बाग की सही और बहतर उपज आपको मिलेगी कल्टार के इस्तमाल के चार मुख्य फाइदे है 1. फूलों का समय से जल्दी आन, 2. फूलों की मातरा में बढ़ोत्री, 3. एक समान फूल आने की वज़े से बहतर आम की पैदावार, 4. मारकेट में आम की पैदावार जल्दी उपलब्द होना और ज्यादा मुनाफ़ा पाना, कल्टार प्रयोग की सुजावित विधी, कल्टार का प्रयोग व्रुक्ष की छाया के आधार पर यानी दोपहर 12 बजी की धूप में करें, व्रुक्ष की छाया के आधार पर थालों का निर्धारन करें, थाले 5-6 इंच गहरा, एवं 3-4 इंच चोड़ा, 10-12 लिटर पानी के साथ मिश्रन करके समान मात्रा में कल्टार के घोल का बिखराव करें, एवं मिट्टी से ढग दें, यदी वर्शा ना हो तो कल्टार प्रयोग के 5-7 दिन बाद हलकी सिंचाई करें, कल्टार की सही मात्रा, 4 मिली लिटर कल्टार प्रती 1 मिटर व्यास के लिए इस्तिमाल करें, इस प्रकार से व्यास जितना ज्यादा उतनी ज्यादा कल्टार की मात्रा का प्रयोग